नमस्कार, आप सभी का स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरे साथ फिर एक बार इस लेसन में। आज लेसन नंबर फोर है और लेसन नंबर फोर का टॉपिक है उपशास्त्रीय संगीत। जी हाँ, आपने एकदम सही सुना, उपशास्त्रीय संगीत जिसे हम Semi-Classicalmusic भी बोलते हैं। तो आइए आज जानते हैं उपशास्त्रीय संगीत के बारे में कि उपशास्त्रीय संगीत क्या होता है। जैसा कि डियर स्टूडेंट्स आप जानते ही हैं, मैंने अभी तक आपके साथ शास्त्रीय संगीत और सुगम संगीत के बारे में डिस्कस किया है। आज का जो टॉपिक है वो इन्हीं दो के मेल से निकल के सामने आता है। तो उपशास्त्रीय संगीत, यहाँ पे एक शब्द आया है उप और आया है शास्त्रीय संगीत। अब इसको मैं आपको एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल देना चाहूँगा। हमारे डे टू डे लाइफ में अभी अभी हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं, हम सभी जानते हैं। एक होता है प्रधान और एक होता है उप प्रधान। तो आप समझ सकते हैं कि प्रधान जो होगा वो पूरी तरह से प्रधान है, यानी कि उसको पूरी पावर्स है अपनी पंचायत में, वो कुछ भी कर सकता है। उसी तरह से दूसरे नंबर पे आता है उप प्रधान, उसके नाम के आगे उप शब्द लगा है, यानी कि वो प्रधान तो है लेकिन पूरी तरह से प्रधान नहीं है वो, क्योंकि उसके पास जो पावर्स हैं वो सीमित हैं, लिमिटेड है। क्योंकि जब प्रधान नहीं होता पंचायत में, उस कंडीशन में, उस परिस्थिति में जो है उप प्रधान की वैल्यू बढ़ जाती है और उप प्रधान सामने आता है। तो इसी प्रकार से प्रधान और उप प्रधान जो आप समझते हैं, इनके जो कार्यक्षेत्र हैं या इनकी जो कार्य की शक्तियां हैं वो आपको पता ही है। ठीक उसी तरह से आप इसको संगीत में भी लेके आइए। एक है शास्त्रीय संगीत और एक है उपशास्त्रीय संगीत, यानी कि शास्त्रीय संगीत के ठीक एकदम बाद दूसरे नंबर पर जिसका नाम नंबर आता है या जिसका क्रम आता है वो है उपशास्त्रीय संगीत। शास्त्रीय संगीत अपने आप में फुल फ्लेज्ड, अच्छी तरह से परिपूर्ण रूप में एक संगीत की विधा है जिसे हम शास्त्रीय संगीत कहते हैं। उसके बाद उपशास्त्रीय संगीत, यानी कि जो पूर्ण रूप से शास्त्रीय संगीत नहीं है लेकिन उसमें थोड़ी सी क्या हो गई कि इसमें थोड़ी सी मिलावट भी आ गई, किस चीज की, सुगम संगीत की। तो सुगम संगीत और शास्त्रीय संगीत के मेल से बने संगीत को कहा जाता है उपशास्त्रीय संगीत। इंग्लिश में इसके लिए शब्द है Semi-Classicalmusic। तो यहां पे एक शब्द आ रहा है सेमी। सेमी का मतलब होता है आधा क्लासिकल। वर्ड आया है सेमी क्लासिकल। क्लासिकल मींस शास्त्रीय संगीत, सेमी मींस आधा शास्त्रीय। तो यहां से भी आप मीनिंग देख सकते हैं। जैसा हम आपको पता ही होगा डियर स्टूडेंट्स की जैसे क्रिकेट का मैच होता है या कोई भी मैच होता है तो फाइनल होता है और उससे पहले क्या होता है, सेमीफाइनल। तो फाइनल तो वो हुआ जो पूरी तरह से फाइनल है, उसके अलावा और कुछ नहीं है, वो लास्ट है। तो लेकिन फाइनल की तरह ही एक फाइनल जैसा मैच जो फाइनल तो नहीं है लेकिन फाइनल के जैसा ही है लगभग, जिससे फाइनल में एंट्री मिलेगी आपको, तो वो होता है सेमीफाइनल, यानी कि आधा फाइनल। तो इसी तरह से इसको आप यहां भी समझ सकते हैं सेमी क्लासिकल, यानी कि एक हो गया क्लासिकल यानी कि पूर्ण रूप से प्योर हंड्रेड परसेंट क्लासिकल, और उसी का थोड़ा सा ऐसा रूप जो जो है आधा क्लासिकल हो और आधा लाइट म्यूजिक की ओर जिसका झुकाव हो, ऐसे संगीत को कहा जाता है उपशास्त्रीय संगीत। तो फिर एक बार मैं आपको बता देता हूं, शास्त्रीय संगीत जिसमें रागदारी आती है, जिसमें खूब सारी हमारी ठेठ जो संगीतिक परिभाषाएँ हैं या संगीत के जो टर्म्स हैं वो आती हैं, खटका, मुर्की, मींड, गमक, तान, है ना, आकार की तान, बोल तान, आलाप, बहलावे, ये सब चीज़ें आती हैं, छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल, ये सब आता है। लेकिन इसके अलावा राग आते हैं और रागों के जो नियम हैं वो आते हैं। तो शास्त्रीय संगीत में क्या है डियर स्टूडेंट्स कि वो प्योरली एंड प्योरली पूरी तरह से शुद्ध रूप से एक शास्त्रीय संगीत जो है नियमों में बंधा हुआ संगीत है। उपशास्त्रीय संगीत क्या है, वो 50-50 कॉम्बिनेशन आप मान लीजिए, 50% वो शास्त्रीय संगीत है और 50% उसमें आपको क्या दिखाई देगा, आपको लाइट म्यूजिक यानी सुगम संगीत की छाया उसमें दिखाई देगी। इसीलिए उसका नाम है सेमी क्लासिकल। सेमी मीन्स आधा, क्लासिकल मीन्स शास्त्रीय संगीत, यानी ऐसा संगीत जो आधे तौर पे classicalmusic है और आधे तौर पे सुगम संगीत। तो 50-50 का जो बैलेंस लेकर के म्यूजिक चलता है, किसका, लाइट म्यूजिक का कॉम्बिनेशन और 50% आपका classicalmusic का कॉम्बिनेशन। तो उस आ, गायन के प्रकार को या उस संगीत को हम उपशास्त्रीय संगीत कहते हैं या सेमी क्लासिकल बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल श्रेया घोषाल जी का गाया गया ये गीत जिसके बोल है मेरे ढोलना सुन मेरे प्यार की धुन। इस गीत को जब आप सुनेंगे तो आपको ये एहसास वाकई हो जाएगा कि जो परिभाषा मैंने आपसे अभी कही है उपशास्त्रीय संगीत की, वो आपको यहाँ पे पूरी तरह से उपयुक्त दिखाई देगी। जैसे इस गीत में क्या है, ऐसा पोर्शन भी आता है इस गीत में जहां पे शास्त्रीय संगीत को प्यार करने वाले, शास्त्रीय संगीत को सीखने वाले और शास्त्रीय संगीत को जानने वाले लोग इसका अधिक आनंद लेते हैं। और एक सेक्शन इसका ऐसा आता है जहां पे इसी एक गीत में एक सेक्शन ऐसा भी आता है जहां पे शास्त्रीय संगीत को नहीं जानने वाले या उसको शास्त्रीय संगीत को अधिक पसंद ना करने वाले लोग भी इसको एंजॉय करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 50% उनके काम की भी चीज़ उनको मिल जाती है और 50% यहाँ पे classicalmusic के लोगों को भी उनकी चीज़ मिल जाती है, यानी उनको सुनने का मज़ा आता है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि 50% बैलेंस यहाँ पे किस चीज़ का था, क्लासिकल का, और 50% सुगम संगीत का। ये तो हो गया हमारा मेल कि शास्त्रीय उपशास्त्रीय संगीत कैसे बना। अब इसके बाद बात आती है कि उपशास्त्रीय संगीत में क्या होता है, छूट क्या होती है। अब जैसे देखिए फॉर एग्जाम्पल राग भैरवी मैं लेता हूं आपके सामने। राग भैरवी एक ऐसा राग है जिसमें सभी सात के सात स्वर लगते हैं। सप्तक में जो सात स्वर हैं, सारे गामा पा धा नी सा, ये सभी स्वर इसमें यूज होते हैं। स्वरों के ऊपर एक और लेसन हम बनाएंगे डियर स्टूडेंट्स आने वाले टाइम में, तब आपको पता चल जाएगा ये स्वर क्या होते हैं और सात स्वर ये सब क्या चीज़ें हम बात कर रहे हैं, ये उसमें आपको अलग से मिल जाएगा। तो अभी के लिए बस आप इतना समझिए कि राग भैरवी होता है एक, और उस राग भैरवी में सात स्वर लगते हैं, और उस सात स्वरों को गाने का नियम ये बोलता है यदि हम राग भैरवी को शुद्ध शास्त्रीय संगीत के रूप में गाएं तो उसमें रे ग ध और नी कोमल आते हैं। इसी राग भैरवी में ये नियम है। तो शास्त्रीय संगीत यानी वो संगीत जिसमें पूरी तरह से जो है 100% नियमों का पालन किया जाता है, और उपशास्त्रीय यानी सेमी क्लासिकल वो classicalmusic है जिसमें classicalmusic के वो नियम जो है थोड़े से रिलैक्स हो जाते हैं, यानी कि उन नियमों को हम इतना नहीं निभाते। जैसे राग भैरवी का मैंने एग्जाम्पल दिया, यदि राग भैरवी में रे, गा, धा और नी कोमल कर दिए जाए, सा और प तो शुद्ध होते ही हैं, तो यदि ये किया जाए तो वो राग भैरवी होगा। शुद्ध भैरवी उसको कहा जाता है, या शुद्ध भैरवी का उसको प्रकार कहेंगे कि वो भैरवी का शुद्ध प्रकार है, उसमें कोई खोट नहीं, कोई मिलावट नहीं, क्योंकि वो क्लासिकल म्यूजिक के अंतर्गत है। जैसे ही राग भैरवी में आपको छूट मिल जाती है, जिसे हम मिश्र भैरवी कहते हैं, यानी कि जब राग भैरवी में रे, गा, धा और नहीं, ये तो कोमल है, म भी शुद्ध लगता है भैरवी में, शुद्ध भैरवी में, लेकिन जब आपको ये छूट मिल जाए कि आप शुद्ध मध्यम की जगह तीव्र मध्यम भी यूज कर लें, रे गा धा नी जो कोमल थे उनको आप शुद्ध भी कर लें, तो ये छूट जब आपको मिलती है तब वो उपशास्त्रीय संगीत बन जाता है। क्यों? उपशास्त्रीय संगीत का मतलब ही यही है कि क्लासिकल के जो नियम है वो पूरी तरह से वहां पे आपको फॉलो नहीं करने हैं, थोड़ा बहुत आप उसमें छूट ले सकते हैं। जैसा मैंने पहले आपको कहा सेमी क्लासिकल, यानी वो पूरी तरह क्लासिकल नहीं है, इसलिए वहां छूट है, इसीलिए वो सेमी क्लासिकल है। तो आई होप डियर स्टूडेंट्स ये आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आप इस लेसन को बार-बार देखिए, बार-बार इस लेसन को आप पढ़िए, समझिए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो आज का लेसन यही खत्म करता हूँ। अगले लेसन में, लेसन नंबर फाइव में फिर एक टॉपिक के साथ आपको मैं मिलूंगा। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ। Bye bye and have a musical day.